Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे COP15 शिखर सम्मेलन के बारे में। चार साल तक चली जटिल वार्ता के बाद भारत सहित लगभग 200 देशों ने कनाडा के मॉन्ट्रियल में जैव विविधता के संरक्षण के लिए संयुक्त राष्ट्र COP15 शिखर सम्मेलन में पेरिस शैली के एक ऐतिहासिक समझौते को मंजूरी दे दी है। समझौते के बारे में अगर बात करें तो इस समझौते को सम्मेलन के अंतिम सत्र में गहन चर्चा के बाद स्वीकार किया गया है। यह समझौता दुनिया में भूमि व जल के संरक्षण और विकासशील देशों को जैव विविधता को बचाने के लिए धन जुटाने में मदद करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। COP15 जैव विविधता शिखर सम्मेलन के अध्यक्ष एवं चीनी पर्यावरण मंत्री हुआंग रुनकियू ने कुनमिंग Montreal समझौते को अपनाने की घोषणा की है। यह सम्मेलन 7 दिसंबर को शुरू हुआ था और इस समझौते का उद्देश्य भूमि, महासागरों और प्रजातियों को प्रदूषण, क्षरण तथा जलवायु परिवर्तन से बचाना है। वार्ताओं में सबसे विवादास्पद मुद्दों में से एक विश्व स्तर पर और विशेष रूप से विकासशील देशों में संरक्षण प्रयासों का समर्थन करने के लिए वित्त पैकेट जुटाना था। इस समझौते का और इस सम्मेलन का बहुत अधिक महत्व है और इसमें बहुत महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं, तो आइए देखते हैं इसका महत्व क्या है। World wide life time fund की लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट 2022 के अनुसार निगरानी वाली वन्य जीव आबादी, स्तनधारियों, पक्षियों, उभयचरों, सरीसृप और मछलियों की संख्या में 1970 के बाद से औसतन 69% की विनाशकारी गिरावट देखी गई है। समझौते में 2030 तक सभी स्रोतों से वित्तीय संसाधनों के स्तर को उत्तरोत्तर बढ़ाने और प्रतिवर्ष कम से कम 200 अरब अमेरिकी डॉलर जुटाने की प्रतिबद्धता जताई गई है। इसकी बड़ी उपलब्धि 2025 तक अंतर्राष्ट्रीय वित्त प्रवाह में 20 अरब अमेरिकी डॉलर और 2030 तक 30 अरब अमेरिकी डॉलर की प्रतिबद्धता भी है। समझौते के 23 लक्ष्यों में पर्यावरणीय रूप से विनाशकारी कृषि सब्सिडी में कटौती, कीटनाशकों से जोखिम को कम करना और आक्रामक प्रजातियों से निपटना शामिल है। अनेक लोगों द्वारा इस समझौते की तुलना वैश्विक तापमान को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने संबंधी पेरिस समझौते से की जा रही है। इसके तहत 2030 के लिए वैश्विक लक्ष्यों में जैव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्र के कामकाज और सेवाओं के वास्ते विशेष महत्व के क्षेत्रों पर जोर देने के साथ ही दुनिया की कम से कम 30% भूमि, अंतर्देशीय जल, तटीय क्षेत्रों और महासागरों का प्रभावी संरक्षण एवं प्रबंधन शामिल है। पर्यावरणीय समूहों ने नए समझौते के संभावित परिवर्तनकारी प्रभावों का स्वागत किया है, इसलिए इसे एक पॉजिटिव आउटलुक के रूप में देखा जा रहा है। अब इस सब में भारत का क्या पक्ष रहा, आइए देखते हैं। हाल ही में भारत ने कहा था कि कृषि क्षेत्र में कीटनाशकों की कमी के लिए एक संख्यात्मक वैश्विक लक्ष्य अनावश्यक है और इसका फैसला देशों पर छोड़ दिया जाना चाहिए। भारत ने यह भी कहा था कि भारत में कृषि क्षेत्र अन्य विकासशील देशों की तरह लाखों लोगों के लिए जीवन, आजीविका और संस्कृति का स्रोत है और इसके प्रति समर्थन को उन्मूलन लक्ष्य नहीं बनाया जा सकता। तो ये भारत का इस पे आउटलुक रहा है। अब हम बात करेंगे COP15 के बारे में। जैविक विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के लिए पार्टियों का पंद्रहवां सम्मेलन, जिसे COP15 भी कहा जाता है, दुनिया भर की सरकारों को एक साथ लाने वाली एक अंतर्राष्ट्रीय बैठक है और एक महत्वपूर्ण पहल है। प्रतिभागी नए लक्ष्य निर्धारित करेंगे और अगले दशक में प्रकृति के लिए कार्य योजना विकसित करेंगे, जैसा कि करने का प्रयास भी किया गया है। सम्मेलन 7 से 19 दिसंबर 2020 तक मॉन्ट्रियल, क्यूबेक संयुक्त राष्ट्र CBD सचिवालय की सीट में आयोजित किया गया है। COP15 दुनिया भर में प्रकृति की रक्षा और जैव विविधता के नुकसान को रोकने पर केंद्रित है। कनाडा सरकार की प्राथमिकता यह सुनिश्चित करना है कि COP15 प्रकृति के लिए सफल हो और ऐसे प्रयास किए भी गए हैं। दुनिया भर में जैव विविधता के खतरनाक नुकसान को रोकने और उलटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों की तत्काल आवश्यकता है और इसमें COP15 की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। अब हम बात करेंगे इसकी पृष्ठभूमि और इतिहास के बारे में। जैविक विविधता पर कन्वेंशन पर पहली बार उन्नीस सौ बानवे के रियो पृथ्वी सम्मेलन में 150 नेताओं द्वारा यानी कि देशों द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। इसके मुख्य उद्देश्य हैं जैविक विविधता का संरक्षण, जैविक विविधता के घटकों का सतत उपयोग और आनुवांशिक संसाधनों के उपयोग से उत्पन्न होने वाले लाभों का उचित और न्यायसंगत बंटवारा। CBD टिकाऊ विकास को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है और कन्वेंशन मानता है कि जैविक विविधता पौधों, जानवरों और सूक्ष्म जीवों, उनके पारिस्थितिकी तंत्र से कहीं अधिक है। यह लोगों और खाद्य सुरक्षा, दवाओं, ताज़ी हवा और पानी, आश्रय और एक की हमारी आवश्यकता के बारे में है, यानी कि हमारे जीने की आवश्यकताओं के बारे में है, हमारे भविष्य के बारे में है। CBD सचिवालय मॉन्ट्रियल क्यूबेक में है, जो कि कनाडा में है। इस टॉपिक पर हमने मोटा माटी सारी बात कर ली है। आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.